हमने वह गावत तो कई बार सुनी और पढ़ी होगी कि कुट्टे इंसान के सबसे अच्छी और वफादार दोस्त होते हैं और इसे लिए अकसर हमने देखा है कि लोग कुट्टों को पालती भी है जो सच में एक अच्छी बात है लेकिन क्या हमने कभी सोचा है कि उन कुट्ट का शेहर में वाली बनते दिख रहे है शेहर के डॉग मैन आखिर कौन है ये डॉग मैन और क्यों ने डॉग मैन की उपादी मिली आये चानते है हमारे स्पेशल रिपोर्ट में कोड़ा माहमारी के इस दौर में जहां कई लोगों को एक वक का भोजन मुश्कल से मिल रहा है और लोग घर से बाहर निकलने में कत्रा रहे है वही एक शेक्स ऐसा है जो हर रोज घर से बाहर इसलिए निकलता है ताकि आवारा कुट्टि भूकी ना रह जाए इस शेक्स का नाम है रंचित नाथ जो नाखपूर के रहने वाले हैं मेरा करने का जो उद्देश है मैं कोई तिथी बीदी नहीं देखा स्वमाई नहीं देखा मुझे लग रहे हैं 2009 से मैं थोड़ा सा जोस लगा के करना शुरू किया उसके पहली भी करता था रंचित कोर्णा महामारी की शिरुवात से ही लगबग 190 आवारा कुट्टो को हर चिकन बिर्यानी खिलाते हैं लोग प्यार से उन्हें रंचित दादा भी कहते हैं रेंशितनात महामारी की शुरुआत की बाद से रोजाना लगभर 40 किलोग्राम पिर्यानी पका रहे हैं वह करीब 190 आवारा कुट्टों को खाना खिलाते हैं वो कहते हैं कि मैं बुध्वार, रविवार और शुक्रवार को व्यस्त रहता हूं क्योंकि मैं कुट्टों के लिए 30-40 किलोग्राम पिर्यानी तयार करता हूँ वे अब मेरे बच्चों की तरह हैं मैं अपने जिन्दार रहने तक यह काम करूँगा यह मुझे खुशी प्रदान करता है इसका प्रवना सेर सास्त्रों का उन्षार में बेजवानों का सिवा करना उत्तम दया हूँ इनका बहुत बड़ एक सकती है जो देखाई नहीं देता प्रवना delicious इनको मैं घिलाता हूँ मोर्गी और बक्रा इसका जो चाटन निकलते हैं जो चाटन फेक जाते हैं और गंदिकी होगा किरिमा कोरा होगा बीमारी होगा उसी चाटन को मैं उठा कर लिय आता हूँ ताजे में ताजा इसको बार्ना के घिलाता हु इसके पहले जब खिलाता था तब सुन्दर बिस्किट फैक्टरी से मैं बिस्किट लेके आता था और वो बिस्किट में खिलाता था रंजीत नाद के दिन की शुरुआत पिर्यानी की तयारी से होती है वह इसे दूपेर से पकाना शुरू कर दीता है और रोजाना शाम पाच वजी अपनी बाइक पर एक बड़ा सा बर्दन लेकर आवारा कुत्तों को खिलाने के लिए शेहर का चकर लगाते है नाद बताते हैं कि मेरे पास दस से बारा निशित स्थान है और मेरे बच्चे उन जगाओं के बारे में जानते हैं जैसे ही वो मुझे देखते हैं वे मेरी और तर्ण लगते हैं मैं आवारा जानवरों की साथ भीद भावन नहीं करता मैं बिल्यों को भी खिलाता हूँ दीश में कोणा संक्रमन लगातार बढ़ रहा है इस वायरेस के चर्ती के राच्यों में लॉक्टाउन लाकू है वही पिछले एक साल से कोविड-19 की कारण कई लोग पिरोजकार हो गए है उन्हें एक समय का भूजिन भी नहीं मिल पा रहा है वो खाने के लिए संगर्ष कर रहे है वहां से निकलने के बाद आज से शुरू होते हैं मेरा पपा आ गया मुझे देना है आप आट आ गया देखिए गिन लीजिए ऐसी करके मेरा बच्छे है 170 से 90 मैं सचमुच इसको बच्छा मनता हूँ आप भी सहर एक बार करके देखिए इसका पागर लागू रहेंगे और उपर वाला को पास से और तीन पिरी आपका आपका बेटे का और उनका आने वाला पिरी का 100% इतना मैं गरंटी दे सकता आपको लेकिन लिखिद नहीं दे सकता क्योंकि इसके बार में कोई प्रोमान नहीं है मेरे पास से उसी वीच रंची दादा द्वारा शुरू की गए ये पहल सच में एक सरानिय कदम है PCN News के लिए कैमरा पॉसन अकलेश भारत द्वाज के साथ दिशाहतवार की स्पेशल रिपोर्ट कर दोक्ते हैं को की स्पेशल प्रोमान नहीं है कर दो कर दो अरा कर दो है माध युग में कहलों जानौरों के लिए इती निरदय और किprogram हो गये हैं चीन से जानौरों की जीवन पर खत्रा मन रहा है दरसल कोई अपनी स्वार्त और लालज के लिए जानौरों का शोष्ण कर रहा तो कोई धर्म की नाम पर जानूरों की बली दे रहा है और कोई भूजन और रिसर्च के नाम पर उनकी जान की बख्ष रहे है इसे बीच शेहर के डॉक्मैन रंजीत नाद्वारा किया जारा ये काम हमें जानूरों की प्रति करना प्राव रखना उनसे प्यार करना जैसे कई म झाल